नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमिद सिंग पटवाल, आप से देख रहे हैं पटवालकास तो आज की इस वीडियों पात करने वाला हो, नई किया सेल्टोस फेसलिफ्ट कार में जो आज ही अन्वील हुई है इस वीडियों को दाने वाला हो, क्या इसकी प्राइज होगी, क्या नई फीजर्स आ रहे हैं और क्या-क्या चेंजिस होएं पुरानी सेल्टोस से इसमें इन सब चीजों को जानने के लिए वीडियो को पूरा देख दे रहे हैं तो शुरुआत करते हैं इसके इंजिन आप्शन से नई के असल्टोस में आपको तीन इंजिन आप्शन मिलने वाले हैं सबसे पहला आता है 1.5 लिटर का नैचुरल एस्पिटिट पेट्रोल इंजिन जो जनरेट करता है 115 पीएस की पावर और 144 एनम का टॉर्क यह अबलेवल होगा एक 6-speed के manual और एक IVT transmission के साथ दूसरा आता है 1.5 लिटर का डीजल इंजिन जो जनरेट करता है 116 पीएस की पावर और 250 एनम का टॉर्क यह अबलेवल होगा एक 6-speed के IMT और एक 6-speed के टॉक कनवर्टर आटमेटिक के साथ तो डीजल में जो है आपको manual transmission का option नहीं मिलता उसके जगह पर IMT मिलता है और तीसरा आता है यहाँ पर 1.5 लिटर का turbo charge petrol engine जो हमने नई वर्णा में देखा था यह जनरेट करता है 160 पीएस की पावर और 253 एनम का टॉर्क यह भी लोगा एक 6-speed के IMT और एक 7-speed के DCT के साल तो यहाँ पर भी जो है आपको manual transmission का option नहीं मिलता है अब बात करते हैं के design changes के रहे में तो front से शुवात करते हैं front में जो है अब आपको नई tiger nose grill मिलती है जो इसकी headlam and DRL है उसको यहाँ पर redesign कर रखा है front bumper को revised कर रखा है with new silver skid plate वही side के रहे हम बात की जाए तो side में जो है आपको जादा कुछ changes नहीं मिलते सिवाए एक changes के वो है आता है इसके alloy wheel के design में यहाँ पर आपको जो है नए 18-inch के diamond cat alloy wheels मिलेंगे जिनका tire size है 215 by 55 R18 इसके rear के रहे हम बात की जाए तो rear में जो है आपको नए design की LED tail lamps मिलती है जिसमें आपको connected lights का treatment मिलेगा rear bumper को जो है पर revise कर रहा है with new silver skid plate and आप यहाँ पर आपको dual exhaust मिलेंगे कोई भी fake stuff नहीं है एकदम real जो है आपको dual exhaust मिलेंगे cell toss में एक और चीज़ होगी है कि अब यहाँ पर आपको all LED lights मिलेंगी जाए इसकी head lamp करेंगे बात करो, tail lamp करेंगे बात करो indicator, reverse lamp किसी करेंगे बात करो हर एक light जो है अब आपको LED मिलेगी and साथ में जो उसके front and rear के turn indicator है वो भी जो है अब sequential कर दिये गए है वहीं इसके interior के हम बात की जाए तो जो उसका interior है, वो completely revise कर देगे है और आप हो जाए, पहले से काफी ज़दा premium लग रहा है अब बात करते हैं इसके variants के आरे में तो नई cell toss जो है, यह available है तीन variants के साथ सबसे पहला आता है tech line जिसके अंदर है hte, htk, htk plus, htx and htx plus variant देन आता है gt line जिसके अंदर सिर्फ एक variant आता है और वो है gtx plus और फिर आता है इसका top of the line, x-line variant तो नई cell toss जो है, इन तीन variant के साथ available है अब new features के रहे हैं, बात कन से पहले बात करते हैं इसके existing features की, यानि कि वो features जो अभी अली cell toss में आता है और नई वाली में भी आएंगे, तो ये है 360 degree camera, head-up display, 8-way power adjustable draw set seat, ventilated front seats, 8 speaker premium Bose sound system, front and rear parking sensor, 10.25 inch infotainment system with android auto and upper car play, air purifier, wireless charger, ambient lights, six airbags as standard and auto dimming air vm जैसे features अभी बात कीज़े इसके new features की, तो वो है panoramic sunroof, जिसमें जो आपने voice command के थुरू जो है, आप sunroof को open and close कर सते हैं, level 2 का ADAS मिलेगा, with 17 autonomous features, dual zone climate control मिलेगा, dual panoramic display मिलता है, जिसमें एक जो है आपको 10.25 inch का infotainment system का display मिलता है, और दूसरा आता है 10.25 inch का fully digital instrument cluster, new design की leather head seats मिलेंगी, sequential LED turn indicators मिलता है, all LED lights मिलेंगी, smart air purifier मिलता है, with virus and bacteria protection, electronic park brake मिलेगा, with auto hold, and advanced connected car tech मिलता है, with Alexa support, तो ये सारे features जो आपको मिलते हैं, नई किया CELTOS में, इसके color option के रहें बात की जाए, तो यहाँ पर जो आपको 8 monotone color option मिलते हैं, 2 dual tone color option मिलेंगे, और 1 matte finish color option मिलेगा, जिसको अपनी screen crop देख सकते हैं, अब बात करते हैं, new Kia CELTOS की price की, तो ये गाड़ी जो है, आज unveil हुई है, launch नहीं हुई है, तो इसकी price जो है, वो भी reveal नहीं हुई है, तो इसके expected price के रहें बात करते हैं, तो नहीं किया CELTOS में, काफी सारी नहीं features आड़े हैं, जैसे की sequential turn indicators, all LED lights, electronic park brake with auto hold, level 2 ADAS, panoramic sunroof, तो इन सब features के जैसे, गाड़ी की price भी बढ़ सकती है, तो इसकी expected price जो है, वो जा सकती है, around 11.2 lakh रुपीज से लेकर, 19.8 lakh रुपीज एक शुरूम तक, बाकिस गाड़ी की जो bookings है, वो उपन होगी 14th of July को, यहाँ पे किया वालों ने काफी अच्छी चीज़ करी है, के कोड को introduce करकर, इसके existing users के लिए, बेसिकली यह क्या है, यह एक loyalty benefit है, उन customers के लिए, जिनको जो है, नई Seltos की priority delivery चीए, यानि कि सबसे पहले delivery चीए, तो उनके लिए के कोड है, के कोड जो है, इसको सिर्फ existing किया उनरसी, जो है इसको generate कर सकते हैं, या तो किया की website पर जाकर, या फिर my Kia app को login करकर, के कोड जो है, यह available होगा, 14th of July को 12 a.m. से लेकर 11.59 p.m. तक, तो इस time के अंदर जो है, वो उनको के कोड को generate करना है, और फिर के कोड के थू है, वो नई Seltos की priority delivery ले सकते हैं, लेकिन अगर existing customers को नई Seltos नहीं लेनी है, तो वो जो है, इस के कोड को अपने family और friends में share कर सकते हैं, जिससे जो है, उनके family और friends में जिसको भी गाड़ी लेनी होगी, उसको priority delivery मिल जाएगी, तो यह जो है, काफी अच्छी चीज़ करिए Kia वालों ने, तो यह थी वीडियो Kia Seltos facelift के आर में, थैंक्स ओर वाचिंग झालों जाएगी,